नमस्कार आप देख रही हैं SPN 9 News और आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी गुपता बिहार में कानून विवस्ता के मुद्दे पर लगातार घिर रही नितीश सरकार के सामने एक के बाद एक नई मुसीबते सामने आ रही है पहले तो विपक्ष की ओर से सरकार को कट घरे में खड़ा किया जाता रहा है लेकिन अब सरकार में शामिल दो बड़े दलो के दो विधाय की आमने सामने हैं इन में से एक अपनी जान बचानी की गोहार पुलिस से लगा रहा है तो दूसरा सफाई देने में लगा है मामला भागलपुर से जुड़ा हुआ है जहां बिहपुर से बीजेपी के विधायक इंजीनियर शेलेंद्र ने गोपालपुर से जेडियू विधायक नरेंद्र कुमार नीरज और गोपाल मंडल से जान माल का खत्रा होने की बात कहते हुए पुलिस से शुरक्षा की मांग की है बीजेपी विधायक ने जेडियू MLA से जान का खत्रा बताते हुए पुलिस मुख्याले में शिकायत की है मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सुरक्षा मोहिया कराने का आग्रे करते हुए इंजीनियर शेलेंद्र ने आईजी को पत्र लिखा है पुलिस मुख्याले क से डी आईजी ने भागलपूर डी आईजी से जांच कर उचित कारवाई को कहा है इस पूरे मसले पर भागलपूर प्रशेत्र के डी आईजी सुचीत कुमार का भी वक्तव्य सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि बियापूर विधायक के पत्र के साथ मुख्याले से प्राप्त हुआ है जिसमें इस मामले की जाच कराकर उचित कारवाई को कहा गया है मैंने नव गचिया SP को इस मामले की जाच कराने और भियापूर विधायक की सुरक्षा को ध्यान में रख उचित कारवाई का निर्देश दिया है बताने की से पहले भी गोपालपूर विधायक के दबंगई की कई घबरे सामने आती रही है लेकिन जंता दल उनाइटिट ने कोई कारवाई नहीं की बीते 21 दिसंबर को गोपालपूर और विधायपूर विधायक के बीच बातचीत का ओडियो वारल हुआ था जिसमें विधायक ने कॉल कर उन्हें धमकी दी की वो गोपालपूर विधायक ने अपने शेतर में नहीं आने की धमकी दिय है हाला कि आडियो के वारेल होने के बाद गोपाल मंडल ने प्रेस कांफरेंस कर इंजीनियर को अपना छोटा भाई और खुद को दबंग कहते हुए सफाई दी थी फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया से जोड़ी ताज़े तमाम अपडेट्स के लिए आप जोड़े रहें सब्सक्राइब करें